RANCHI का रातू रोड इन दिनों खौफजदा है। दरअसल रियल स्टेट कारोबारी कमल भूषण की कत्ल के एक साल बाद अपराधियों ने उनके अकाउंटेंट संजय कुमार की भी गोली मारकर हत्या कर दी। बताया जाता है कि संजय अभी कमल भूषण का सारा कारोबार भी देख रहे थे, लेकिन कहा यह भी जाता है कि कमल भूषण के कत्ल के गवाह भी संजय कुमार था। घटना सुखदेव नगर थाना क्षेत्र के गैलेक्सिया मॉल के पास बुधवार शाम करीब साढ़े चार बजे हुई। बाइक सवार अपराधियों ने संजय की बाइक रोकी, फिर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। घटनास्थल से संजय का घर मात्र 200 मीटर की दूरी पर है। सूचना मिलने पर सुखदेव नगर थाने की पुलिस और सिटी एसपी शुभ्रांशु जैन घटनास्थल पर पहले पहुंचे। वहां कारतूस के कई खोखे मिले। पुलिस को आशंका है कि कमल भूषण की कत्ल को अंजाम देने वालों ने ही संजय की भी हत्या कराई है। जाहिर है कि कमल भूषण का कत्ल 30 मई 2022 को अपराधियों ने कर दी थी। अपराधियों ने देवी मंडप रोड पर घटना को अंजाम दिया था। पुलिस को छानबीन में पता चला है कि अपराधी संजय कुमार की रेकी कर रहे थे। बुधवार को जैसे ही वे अकेले दिखे, अपराधियों ने रोका और फायरिंग शुरू कर दी। उनके सिर में गोली लगी और उनकी मौत हो गई। पुलिस को पूछताछ में जानकारी मिली है कि कमल भूषण की हत्या के बाद उसका सारा कारोबार अकाउंटेंट संजय ही देख रहे थे। पुलिस ने कहा कि सभी बिंदुओं पर जांच की जा रही है, जल्दी ही सच सामने आ जाएगा। पुलिस के अनुसार घटना के बाद आसपास लगे सीसीटीवी के फुटेज खंगाले गए तो अपराधियों की कुछ तस्वीरें मिली हैं। तस्वीरों के आधार पर अपराधियों की पहचान की जा रही है। कुछ सुराग पुलिस का हाथ लगे हैं, जिसके आधार पर गिरफ्तारी के लिए छापेमारी शुरू कर दी गई है।
थाना क्षेत्र में काली मंदिर के पीछे वाली गली में एक गोलियां चलने की सूचना थी। इसमें करीबन पांच खोखे बरामद करे गए हैं। जो जो पीड़ित है उसको अभी अस्पताल ले जाया गया है। तो अभी अग्रिम जो उसकी रिपोर्ट है कि उसकी हालत क्या है वो अभी तो नहीं कह सकते, बट अभी वो हॉस्पिटल में है। और ये अपने ये पता चला है कि अभी तक ये कहीं से काम करते थे और वहाँ से ये आ रहे थे लंच करने, उसी समय कोई पीछे से आकर इनको पांच गोली मार के गया।
किस जगह पे गोली लगी है सर?
अभी तक जैसे कि लोगों ने बताया है कि आ, कुछ छाती पर और कुछ आ, फेस पे भी है, बट जब इंक्वेस्ट वगैरह होगा तब डिटेल में बताया जाएगा। बता पाएंगे आपको पूर्णतः कि कौन था, क्योंकि जो उसके वहाँ पे उसके जो जो जानकार हैं वो जो वहाँ गए हैं हॉस्पिटल, उनकी गवाही लेंगे कि आपको किसने सूचना दी वगैरह, तभी आपको पूर्णतः बताएंगे कि कौन था। ठीक, thank you, thank you.
ठीक है, धन्यवाद।
Hmm.